आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे एक छोटी सी स्टोरी के माध्यम से धीरे धीरे एक एक शब्द को समझते हुए ट्रांसलेट किया जाता है और इंग्लिश को समझा जाता है। इस कहानी का नाम है द फुलिश डोंकी। अब देखो इसमें द फुलिश डोंकी, अब ये फुलिश जो आया है ये आया है गधे के लिए, ये इसकी विशेषता बता रहा है। तो यहाँ पर ये जो फुलिश है ये काम कर रहा है एडजेक्टिव का, विशेषण का। आगे देखते हैं क्या होता है इस कहानी में। वन डे, एक दिन क्या होता है, अ फार्मर लेट, देखो लेट का मतलब होता है अलाउ करना, किसी को परमिशन देना, अलाउ करना। द डंकी लूज, तो एक किसान ने क्या किया, अपने गधे को जो है ढीला छोड़ दिया, है ना। लेट लूज का मतलब है उसको ढीला छोड़ दिया, एट नाइट, रात में, सो दैट ताकि he could graze the fields, ताकि वह क्या कर सके, चर सके। ग्रेज का मतलब होता है चरना। So that he could graze the fields, ताकि वह फील्ड में जाकर, मैदान में जाकर चर सके। As the donkey was eating, अब as the donkey was eating, जब डंकी खा रहा था या फिर आप कह सकते हो कि चर रहा, चर रहा था, तो उसी टाइम पे क्या हुआ, ही बीफ्रेंडेड अ फॉक्स। बीफ्रेंड का मतलब होता है किसी को दोस्त बनाना। तो डंकी ने क्या किया, यहाँ पर ही आया है डंकी के लिए। जनरली एनिमल्स के लिए हम क्या करते हैं, इट का प्रयोग करते हैं। जो भी एनिमल्स होते हैं ना, उनके लिए जनरली हम इट का प्रयोग करते हैं। लेकिन कभी-कभी स्टोरीज़ में हो जाता है कि स्टोरीज़ में हम क्या करते हैं कि मतलब थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए उसे मानवीयकरण कर देते हैं जानवरों का, है ना। तो कभी-कभी ही का यूज़ भी कर देते हैं। वैसे जनरली जानवरों के लिए हम इट का प्रयोग करते हैं। ही बिफ्रेंडेड अ फॉक्स, तो इस गधे ने क्या किया, एक फॉक्स को, है ना, एक लोमड़ी से जो है इसने दोस्ती कर ली। द फॉक्स सेड, अब फॉक्स ने क्या कहा, लेटस, देखो ये लेटस कई बार आता है स्टोरीज में ना, लेटस प्ले खेलते हैं, लेटस ईट खाते हैं, let us go to that maize field, देखो मेज का मतलब होता है मक्का। तो लोमड़ी ने क्या कहा गधे से, ऐसा करते हैं, चलते हैं, कहाँ चलते हैं, मक्का के खेत में चलते हैं, मक्के के खेत में चलते हैं, एंड एंजॉय मोर फूड, और ज़्यादा फूड एंजॉय करते हैं, ज़्यादा फूड खाते हैं। द डोंकी एग्रीड, गधा सहमत हो गया। एज दे वर ग्रेजिंग, अब जबकि वे चर रहे थे, as they were grazing the donkey, the donkey turned to the fox, गधा फॉक्स की तरफ मुड़ा, एंड सेड, और गधे ने क्या कहा, आई फील लाइक सिंगिंग, कि मेरा गाने का मन हो रहा है। ध्यान रखना, हम ये जो फील है ना, इसको हम क्या करते हैं, जनरली कंटिन्यूअस टेंस में यूज़ नहीं कर स-, नहीं करते, इस तरह से नहीं बोलते कि आई एम फीलिंग। अब जैसे अब इस तरह के अगर आप छोटे छोटे सेंटेंस रट लोगे ना तो इन, इनसे क्या है आपको स्पीकिंग में बहुत फ़ायदा मिलेगा कि भाई जैसे मेरा खाने का मन कर रहा है तो इसको क्या बोलोगे आप? आई फील लाइक ईटिंग आपका, आप कहो कि भाई मेरा सोने का मन कर रहा है। I feel like sleeping I feel like singing तो गधे ने क्या कहा कि मेरा गाने का मन कर रहा है। I feel like singing I feel like dancing मतलब मेरा डांस करने का मन कर रहा है। Are you foolish you will wake the farmers of this field the fox said अब फॉक्स ने कहा है ना, अरे फॉक्स ने गधे से कहा, अरे मूर्ख हो क्या, बेवकूफ़ है क्या? Are you foolish you will wake wake का मतलब है जगह देना। You will wake the farmers of this field तुम इस फ़ील्ड के जो किसान हैं उनको जगा दोगे, फॉक्स ने कहा। इन हिज आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है। इन हिज हश वॉइस देखो हश वॉइस का मतलब क्या होता है? बिल्कुल धीमी सी बोली, ईश पागल हो क्या? तुम उन किसानों को उसके, इसके मालिकों को जगा दो, श, श, श। तो इसको बोलते हैं हश वॉइस, है ना, जो बिल्कुल फुसफुसा के बोली जाती है ना, दबी दबी आवाज़ में बोली जाती है। तो फॉक्स ने कहा, अरे तुम्हारा दिमाग खराब है क्या? आर यू फुलिश तुम ये जो है खेत के मालिकों को जगा दोगे। The donkey did not listen to the fox. एक और बहुत महत्वपूर्ण ग्रामर का कॉन्सेप्ट है यहाँ पे। लिसन के बाद L I S T E N listen के बाद जब कोई ऑब्जेक्ट होता है ना तो उसके पहले हम टू का प्रयोग जरूर करते हैं। जैसे आप, जैसे आपको बोलना हो तो क्या बोलोगे किसी को, आपसे कुछ कहना चाहते हो, लिसन टू मी, कि भाई मुझे सुनो, लिसन टू माई एडवाइस, मेरी एडवाइस को सुनो। तो ध्यान में रखना, लिसन के बाद में हम टू प्रेपोजिशन का प्रयोग करते हैं। तो the donkey did not listen to the fox, लेकिन ये जो गधा था इसने फॉक्स की बात को नहीं सुना। Just as he was about to, अब देखो एक और शब्द आया यहाँ पर अबाउट टू। अबाउट टू का मतलब होता है कि भाई जैसे आप कुछ कोई कोई काम जस्ट करने वाले हो, जैसे आपको, जैसे आप कहो, जैसे आपका दोस्त आपसे पूछे कि भाई कहाँ हो, अभी तक नहीं पहुँचे तुम, मैं रेलवे स्टेशन पे तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ, तो आप क्या कहोगे उसे? I am about to reach, मैं बस पहुँचने वाला हूँ। I am about to leave, मैं बस निकलने वाला हूँ। I am about to eat, मैं जस्ट खाने वाला हूँ। तो इस तरह से हम इसका प्रयोग करते हैं अबाउट टू। तो इस तरह से क्या है कि ये जो छोटी छोटी स्टोरीज होती है ना, इनमें कई छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स आते हैं। अगर इन्हें आप थोड़ा ध्यान से पढ़ोगे तो स्पीकिंग, रीडिंग, राइटिंग सब कुछ आपकी इंप्रूव होती चली जाएगी। तो just as he was about to begin, अब गधा बिल्कुल शुरू होने ही वाला था, शुरू करने ही वाला था, गाना गाना शुरू करने ही वाला था। The fox left him, fox ने क्या किया, गधे को छोड़ दिया, है ना। फॉक्स ने सोचा कि भाई ये गधा ये तो मरेगा, मुझे भी मरवाएगा, तो अपन तो भगो यहाँ से। तो फॉक्स वहाँ से फरार हो लिया। The fox left him and went to hide, और फॉक्स कहाँ चला गया, वेंट टू हाइड, छिपने, behind the nearby bushes. Bushes का मतलब होता है झाड़ियाँ, नियर बाय का मतलब है पास में। And went to hide behind the nearby bushes, और फॉक्स ने क्या किया, गधे को छोड़ के छिपने चला गया। किसके पीछे? पास ही की जो झाड़ियाँ थी उनके पीछे छुपने के लिए चला गया fox. With the loud braying of the donkey, अब देखो क्या लिखा हुआ है, with the loud braying of, With the loud braying of the donkey. अब देखो ये जो ब्रे है ना, ये होता है रेंकना, गधा, गधे की जो आवाज़ होती है ना उसको बोलते हैं ब्रे, रेंकना। तो गधा जोर जोर से रेंकने लगा। With the loud braying of the donkey, कि गधे की जोर जोर की जो रेंकने की आवाज़ थी। The farmers of maize field, कि जो किसान थे, मक्का के खेत के जो किसान थे, केम रनिंग, वे दौड़ते हुए आए, केम रनिंग, वे दौड़ते हुए आए। दे स्पॉटेड द डोंकी. देखो स्पॉट का मतलब होता है नोटिस करना, है ना, कि भाई जैसे कोई भी व्यक्ति आपकी नोटिस में आता है ना, तो नोटिस करना, देखना, चिन्हित करना किसी को, है ना, उसको हम बोलते हैं नोटिस करना, है ना भाई। उसको, उसके लिए हम क्या शब्द प्रयोग करते हैं, स्पॉट, कि भाई मैंने देखा, है ना, मेरी नज़र में कोई चीज़ आया, मैंने पहचाना उसको। तो वे जो आदमी थे, किसान थे, वे भाग के आए। दे स्पॉटेड द डंकी, तो उन्होंने जो है डंकी को देखा वहाँ पर। And beat him up blue, and beat, और उसको पीटा, बीट का मतलब है पीटा, और इतनी बुरी तरीके से पीटा कि वो नीला पड़ गया। And beat him up blue, है ना, इतना वो बोलते हैं ना कि भाई मेरे शरीर पे नील पड़ गए, है ना, किसी ने आपको इतना बुरा तरीके से पीटा कि उसके शरीर पर जो है नील पड़ गए, है ना। अब इस स्टोरी का मॉरल क्या है? इस स्टोरी का मॉरल है, यानी कि इस स्टोरी से हमें शिक्षा क्या मिलती है ना, मॉरल, है ना। We must know the proper place and time for doing the things we want. We must, देखो यहाँ पे मस्ट लगाया है हमने, शुड और मस्ट दोनों का मतलब होता है चाहिए, लेकिन शुड की स्ट्रॉन्ग फॉर्म होती है मस्ट। जब कोई काम आपको जरूर करना चाहिए तब हम शुड की जगह लगाते हैं must. We must know the proper place and time, हमें उपयुक्त स्थान और उपयुक्त समय का जरूर पता होना चाहिए उन कामों को करने के लिए, फॉर डूइंग द थिंग्स, है ना, कि भाई कोई भी काम है, कोई भी बातें हैं जिन्हें हम करना चाहते हैं उन्हें करने के लिए, for doing the things we want, कि भाई कुछ भी ऐसी बातें हैं जिनको हम करना चाहते हैं ना, for doing the things we want, जिन भी बातों को हम करना चाहते हैं उन्हें करने के लिए एक उचित समय होता है, एक उचित जगह होती है और उसी जगह पे हमें करना चाहिए। और अगर हम ऐसा नहीं करते हैं तो उसके हमें परिणाम भुगतने पड़ सकते हैं, जैसा कि गधे के साथ हुआ। तो अभी पिक्चर देख लो, एक तो ये गधा रहा बेचारा और ये यहाँ पर इसका दोस्त रहा, है ना। तो इसकी दोस्त की तो मानी नहीं इस गधे ने ना, कि पिट के ही छोड़ा। तो ये थी हमारी आज की स्टोरी।